Hello दोस्तों, welcome back to the Get Me a Teacher. In today's video we are going to discuss about Indian river system. In this video we will talk about how Indian river system works and how it is important for competitive exam. So let's begin. आज की वीडियो में हम बात So let's begin. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं हिमालयन रिवर सिस्टम के बारे में। हिमालय रिवर सिस्टम में बहुत सारी नदियां हैं, लेकिन मेजरली हमें तीन नदियों के बारे में पढ़ना होता है और सारे क्वेश्चन इन्हीं तीन नदियों में से आते हैं। सबसे पहली है इंडस, दूसरी है गंगा, तीसरी है ब्रह्मपुत्र। वैसे तो ये यूं ही याद होने वाली रिवर्स हैं, लेकिन अगर इसको trick से आप समझना चाहें तो इसकी trick है BIG, यानी कि बिग। बिग से B stands for Brahmaputra, I stands for Indus and G stands for Ganga. तो सबसे पहले बात करते हैं इंडस रिवर सिस्टम की। दोस्तों, इंडस रिवर सिस्टम शुरू होती है तिब्बत के कैलाश रेंज से। तिब्बत में कैलाश रेंज है, वहां से इंडस रिवर सिस्टम शुरू होती है और नॉर्थ वेस्ट तक फ्लोट होनी शुरू होती है, यानी वहां से नॉर्थ वेस्ट तक बहती जाती है और बहते बहते वो इंडिया के कश्मीर के एक डिस्ट्रिक्ट में एंटर करती है जिसका नाम है लद्दाख। वहां से वो बहती हुई बहते बहते पाकिस्तान की तरफ एंटर करती है और पाकिस्तान में जब वो एंटर करती है तो वहां से वो साउदर्न की तरफ साउथ इलाके में बहना शुरू करती है और वहां से बहते हुए वो अरब सागर में यानी कि अरेबियन सी में मिल जाती है। इसकी कुछ मेजर ट्रिब्यूटरीज हैं, उन्हें हम लास्ट में, वीडियो के लास्ट में ट्रिक्स के जरिए समझ लेंगे। तो दोस्तों, इंडस रिवर हिमालयन रिवर्स में से बहती है और ये इंडिया की लार्जेस्ट रिवर में से एक है। इसकी पूरी लंबाई जो है वो 2900 किलोमीटर की है, यानी कि जहां से ये शुरू होती है और अरेबियन सी तक बहने तक की इसकी जो लंबाई है वो 2900 किलोमीटर की है। और अगर बात करें तो इंडिया में और इसका कुछ ज्यादातर पोर्शन पाकिस्तान में बहता है, तो इंडिया और पाकिस्तान में एक ट्रीटी हुई है इसकी इस रिवर की वजह से, जिसको नाम दिया गया है इंडस वाटर ट्रीटी। इस ट्रीटी के अकॉर्डिंग इंडिया 20% पानी को यूटिलाइज करता है इंडस रिवर के। Next topic is Ganga. Ganga river system. Ganga rises from Gangotri glaciers और ये जहां से शुरू होती है वहां पर इसका नाम भागीरथी है और वहां से बहती हुई ये आगे चल करके देवी प्रयाग में अलकनंदा रिवर को ज्वाइन करती है। वहां से इन दोनों रिवर को ज्वाइन करने के बाद इसका नाम बनता है गंगा। इसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं उनको हम लास्ट में, वीडियो के लास्ट में फिर से डिस्कस करेंगे। इसकी गंगा रिवर की जो लेंथ है वो है 2510 किलोमीटर्स। ये हिमालयन रिवर्स में से और दुनिया की सबसे बड़ी रिवर्स में से एक बड़ी रिवर है और इंडिया की ये होली रिवर भी मानी जाती है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा ब्रह्मपुत्र रिवर भी इंडस रिवर जहां से शुरू होती है उसके पास से ही शुरू होती है, मानसरोवर लेक के पास से, और ये ईस्टवर्ड हिमालय के पैरेलली बहती है और वहां से बहते हुए ये यू टर्न लेकर इंडिया में एंटर करती है और अरुणाचल प्रदेश में आती है। अरुणाचल प्रदेश में इस रिवर को दिहांग नाम से जाना जाता है और ये आगे जाकर के बहते बहते बांग्लादेश के अंदर एंटर करती है और बांग्लादेश से होती हुई बे ऑफ बंगाल में बह जाती है। तो चलिए दोस्तों, इसकी जो मेजर ट्रिब्यूटरीज हैं, इन तीनों रिवर्स को जो हमने अभी पढ़ा, इनकी जो मेजर ट्रिब्यूटरीज हैं उनको हम ट्रिक्स के जरिए समझ लेते हैं, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अक्सर क्वेश्चंस आते हैं कि भाई इस रिवर की ट्रिब्यूटरीज कौन सी हैं या इनमें से कौन सी ऐसी ट्रिब्यूटरी है जो इस इंडस की नहीं है, गंगा की है, वगैरह वगैरह। तो कुछ इंटरेस्टिंग ट्रिक्स हैं जिनके जरिए हम इजीली समझ जाएंगे कि इंडस की ट्रिब्यूटरीज कौन सी हैं, गंगा की ट्रिब्यूटरीज कौन सी हैं और ब्रह्मपुत्र की कौन सी हैं। तो दोस्तों बात करते हैं इंडस रिवर की और उसकी ट्रिब्यूटरीज की। देखिए, इंडस रिवर की मेजर 5 ट्रिब्यूटरीज हैं और बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ये 5 ट्रिब्यूटरीज का नाम है रावी, चेनाब, बियास, सतलुज और झेलम। ये पांचों की पांचों रिवर्स जो हैं ये इंडस रिवर में पाकिस्तान के मेथान कोट में जाकर इंडस रिवर में मिल जाती हैं और इंडस रिवर में होते हुए ये सब भी अरेबियन सी में बह जाती हैं। इसको याद करने की बहुत ही सिंपल trick है, जिससे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है RCB हर साल हार जाती है। RCB एक IPL की क्रिकेट टीम है जो कि हर साल IPL में हार जाती है, विराट कोहली जिसके कैप्टन हैं। तो देखिए, R stands for Ravi, C stands for Chenab, B stands for Beas, हर का ये हर को हम ऐसे ही अवॉइड करेंगे। S साल का जो S है वो सतलुज के लिए है और J का जाति का J Jhelum के लिए है। तो RCB हर साल हार जाती है। R stands for Ravi, Chenab, Beas, Sutlej, Jhelum. और बाकी जितने भी वर्ड्स हैं वो सिर्फ राइमिंग बनाने के लिए हैं। I hope आपको ये वाली ट्रिक्स के जरिए इंडस रिवर की जितनी भी ट्रिब्यूटरीज हैं उनको समझना आसान होगा। चलते हैं नेक्स्ट trick की तरफ। तो नेक्स्ट टॉपिक है tricks of Ganga rivers tributary, यानी कि गंगा रिवर की जो ट्रिब्यूटरीज हैं उनकी trick को समझ लेते हैं किस तरह से है। तो उसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं उनमें एक है यमुना, दामोदर, सोन या इसे सन भी बोलते हैं कुछ लोग, कोसी, घग्गर, गंडक और गोमती।
ये रिवर्स के नाम हैं जो गंगा रिवर सिस्टम में आती हैं। इस trick इसकी बहुत इजी है और बहुत इजीली तरीके से आप समझ जाओगे कि गंगा रिवर की जो ट्रिब्यूटरीज हैं वो कौन कौन सी हैं। trick को देख लेते हैं। Yes Damodar Soni studies in KG 3। तो पहले trick को समझते हैं कि हाँ, दामोदर सोनी एक बच्चे का नाम है जो कि स्टडीज इन, जो कि पढ़ता है केजी क्लास में और केजी का थर्ड सेक्शन है। ठीक है, तो trick को सिर्फ राइमिंग बनाने के लिए किया गया है और ताकि इजीली आप समझ जाओ। तो यस का जो वाई है वो शो करता है यमुना रिवर को, और दामोदर पूरा का पूरा दामोदर रिवर को ही शो करता है। सोनी से सोन नदी डिस्क्राइब की जाती है। स्टडीज इन सेंटेंस को पूरा करने के लिए है। के के लिए यूज किया गया है कोसी, कोसी के लिए के यूज किया गया है। G3 मतलब कि जी से आने वाली जो तीनों नदियां हैं, जैसा कि मैंने यहाँ नाम भी लिखा है, ये तीनों के लिए यूज किया गया है। G1 जो G3 का है घाघर, गंडक और गोमती। तो चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ जिसका नाम है ब्रह्मपुत्र, और उसकी trick को भी समझ लेते हैं इसी तरीके से। नेक्स्ट रिवर सिस्टम है दोस्तों ब्रह्मपुत्र। ब्रह्मपुत्र में मेजर 7 रिवर्स हैं जो कि उसकी ट्रिब्यूटरीज बनती हैं आगे चल करके, और उन ट्रिब्यूटरीज का नाम है तिस्ता, मानस, गंगाधर, धानसिरी, सबानसिरी, दीबांग और लोहित। ये 7 रिवर्स हैं जो कि ब्रह्मपुत्र रिवर में जाकर के मिलती हैं। दोस्तों बात करते हैं trick की। trick है तारक मेहता सबके साथ DDLJ देखने गए। तो देखिए तारक मेहता बहुत ही पॉपुलर टीवी शो है इंडिया के अंदर, और सबके साथ यानी कि अपनी फैमिली के साथ वो DDLJ देखने गए। DDLJ एक मूवी है शाहरुख खान की जिसकी फुल फॉर्म है दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे। बहुत ही ज्यादा पॉपुलर और बहुत ही सुपरहिट फॉर्म फिल्म है अपने टाइम की, और इसे लोग शॉर्ट में DDLJ बोलते हैं। देखने गए, ये trick नदियों को किस तरह से शो करती है, रिवर्स को किस तरह शो करती है। तो तारक का जो टी है ये शो करता है तिस्ता रिवर को, तारक का टी तिस्ता रिवर को शो करता है। मेहता का एम मानस नदी के लिए यूज किया गया है, और सबका यानी कि SA use किया गया है साबनसिरी रिवर के लिए। और ये जो 7 है ये सिर्फ ऐसे ही है। और डी यहाँ का जो फर्स्ट डी यूज किया गया है वो यूज किया गया है धानसिरी के लिए, और जो नेक्स्ट डी है वो यूज किया गया है दीबांग के लिए, दीबांग रिवर। और उसके बाद जो एल है वो यूज किया गया है लोहित रिवर के लिए, लोहित रिवर। और एंड का ये जो देखना है ये भी राइमिंग के लिए है। गया का ये जो GA है ये यूज किया गया है गंगाधर रिवर के लिए। तो I hope दोस्तों आप लोगों को ये ट्रिक्स के जरिए रिवर सिस्टम के बारे में बहुत सारी बातें पता चली होंगी, लेकिन इस वीडियो में कहानी थोड़ी अधूरी है। इस वीडियो में हमने बात करी है सिर्फ हिमालयन रिवर के बारे में। मैं बहुत ही जल्द इसका दूसरा पार्ट लेकर आऊंगा जिसके अंदर हम बात करेंगे पेनिनसुलर रिवर्स के बारे में और उनकी जो मेजर ट्रिब्यूटरीज हैं और वो किस किस तरह से काम करती हैं, ये सारी बातें हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे channel get me a teacher को सब्सक्राइब कीजिए।